ढेरों stocks भी रहने वाले हैं एक्शन में। आइए कुछ खबरों वाले stocks इनके बारे में जानते हैं वरुण के साथ ही। वरुण बताइए कौन से हैं आज के खबरों वाले शेयर्स?
ओके दीप, तो ट्रिगर से शुरुआत करता हूँ।
जी
सबसे पहले कि जैसे कि आपने भी मेंशन किया आरबीआई की एमपीसी पॉलिसी, इसके ऊपर नजर लगी 6 से 8 दिसंबर के बीच होने वाली है।
बिल्कुल
तो यहाँ पे आपकी सबसे इंपॉर्टेंट नजर होनी चाहिए बैंकिंग और एनबीएफसी काउंटर्स और जितने भी रेट सेंसिटिव काउंटर्स है उन पे। इसके अलावा रूस के जो राष्ट्रपति है वो भारत आने वाले हैं, तो देखते हैं यहाँ से क्या निकल के आता है। बच्चों के लिए जो वैक्सीन है उसकी शुरुआत पे नेशनल टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप जो है उसकी बैठक होने वाली है। एक्स डिविडेंड है कोल इंडिया का नौ रुपए प्रति शेयर का डिविडेंड था, याद रखिएगा। आईपीओ का अपडेट, टेगा इंडस्ट्रीज आखिरी दिन 219 गुना भर के ये बंद हुआ है। रिटेल का जो सब्सक्रिप्शन है 29 टाइम्स है, क्यूआईबी का 215 टाइम्स है और एनआईआई का 666 टाइम्स हुआ है। आनंद राठी दूसरे दिन तीन गुना ये भरा है और इसका रिटेल का सब्सक्रिप्शन जो है 4.77 टाइम्स है। अब खबरें यहाँ पे टेक महिंद्रा, एक्टिवस कनेक्ट एलएलसी और एक्टिवस कनेक्ट पीआर एलएलसी के अधिग्रहण को मंजूरी मिल गई है। 6.2 करोड़ डॉलर में यह अधिग्रहण जो है वो होने वाला है, यानी कि 465 करोड़ में अधिग्रहण होगा। एनएमडीसी और एक बड़ा डिविडेंड, नौ रुपए प्रति शेयर का अंतरिम डिविडेंड को बोर्ड ने मंजूरी दी है। 15 दिसंबर की इसकी रिकॉर्ड डेट रखी गई है। आईजीएल 4 दिसंबर से दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान में सीएनजी की कीमतें जो है उसमें बढ़ोतरी की गई है। करीब एक रुपए के आसपास से बढ़ोतरी जो है वो की गई है। वोडाफोन, इन्होंने क्लेरिफिकेशन दिया है, जो न्यूज चल रही थी कि डीओटी की तरफ से इनको जो बैंक गारंटीज है वो वापस मिल चुकी है, तो वोडाफोन आइडिया ने यहाँ पे ये कहा है कि फिलहाल अभी तक इनको कोई बैंक गारंटी जो है वो वापस नहीं मिली है। इसका इन्होंने खंडन किया है। इन्होंने कहा है कि 15 दिसंबर को रिफॉर्म पैकेज में केवल एक गारंटी देना काफी है, ये कहा गया था, और उसके बाद अब तक कोई बड़ी बैंक गारंटी जो है वो वापस मिली नहीं है इनको। शेवियोट यहाँ पे बोर्ड की बैठक थी बायबैक को लेके और ढाई लाख शेयर्स जो है ये कंपनी बायबैक करने वाली है, जिसको बोर्ड ने मंजूरी दी है। प्राइस जो है सत्रह सौ पच्चीस रुपए का रखा गया है, यानी कि करीब 26% के आसपास प्रीमियम पे ये कंपनी बायबैक कर रही है। रिकॉर्ड डेट जो है 17 दिसंबर की है। ल्यूपिन ब्राजील की एक कंपनी है, उसके साथ इस कंपनी ने करार किया है। बायोसिमिलर दवा की मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इस कंपनी ने करार किया है। एरिस लाइफ कंपनी ने एमजे बायोफॉर्म प्राइवेट लिमिटेड के साथ एक करार किया है। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो के विस्तार के लिए करार जो है वो इस कंपनी ने किया है। जेवी में एरिस का 70% हिस्सा होगा और एमजी का करीब 30% के आसपास का हिस्सा होगा। तो ये वो खबरें हैं जिनके चलते stocks रडार पर रहना चाहिए।
बिल्कुल, तो ढेरों खबरें हैं जहां पर आज आपको रखनी है नजर। फार्मा स्पेस थोड़ा फिर से एक्शन में आ सकता है। काफी काफी सारी खबरें हैं जो फार्मा से जुड़ी आपको आती हुई दिखी है। And of course IPO market में तो भरपूर एक्शन बना ही हुआ है।